शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हमसे उल जी तो देखिए आगे अना नदीजा सामने तुम आती को फोन कर रहे हैं या मैं तुम्हारे घर जाकर बहुत प्यास से तुम्हारे मम्नी पापा को तुम्हारे इन कर्टूतों के किस्से सुनाता है देखो नशद्दा तुम्हारा खास दोस्तुम्हे मिनने घर आया है और यह पती रेव बीच में आके घूर रहे हैं अरे यह तो मारने आले ते मजे जाओ यहासम और इसे भी साथ लेकर जा तुम्हारा यह जो भी है ना तेरे घर के बाहर सहिए यह तो खुद ग्रीन सिंग तुम्हे एक बार बात समझ नहीं आती है क्या सुना ही नहीं दे रहे तुम्हे निकलो यहां से बहुत हो क्या यह जो तुम्ही तो मेरे खर आई थी तो देखो आज मेरा आगया तुम्हारे गर लिकल जऑ औरना मेरे आतोंसाज बायरा जाएया तुम्हेख पागल होना क्या तुम्हे थे टुम्हारी बहन को मौटलिंग करें इसलिए मैं केर्ती से मिलने ही अहां याओ यहां मगर यहतो कर्ती नहीं है क्या अगर पर पर होईने दुम्ही नहीं और बाद leg आता हूं हम सब के सामने बोलेपन की तस्वीर बना के क्या से क्या बनगे रितू अपने साथ अपनी बैन को भी किचर में किसीट होगी क्या यह अब क्या कह रहें अबे अच्छा हुआ गरवाली आज गरपर नहीं यह सब देखने ही बाते कीर्थी मैं जानती हो तो कुनाल से मॉडलिंग के काम के बारे में बात कर रही थी ना मैं बिल्कुल भी नाराज नहीं हूँ मैं जानती हो कीर्थी कि यह सब अब पुरानी बाते हैं तेरी जिंदगी में एक नई जिम्मेदारी आ रही है जानती है कीर्थी कभी कभी हमें नहीं पता होता है लेकिन मातारानी सब जानती है वो हमें सही दिशा में आगे बढ़ने के लिए मदद करती है और देख तो सही दिशा में आगे बढ़ भी रही है तेकी इरती इस घरन में अब सब कुछ अच्छा-च्छा हो रहा है वरुन जी को उनकी नौकरी मिल गई घरवाले भी पिछली सारी बाते बुलाकर तुझे दुबारा से अपना रहे हैं अब ऐसे में उस कुनाल की बातों में आकर वरुन जी के साथ अपना रिष्टा तुबारा से कमजोर मत पढ़नी थे दीदू, हमें पता है कि हमने छोटी, बड़ी, भौछ सारी गलतियां की है पर अब अब ऐसी कोई गलती हम नहीं करेंगे अपना ख्याल लिए चलती क्या हुआ किर्थी? किसका मेशिज है? वो वरुन जी का वो पूछ रहे कि घर आते टाइम कुछ हमारे लिए लेकर आना है कि नहीं अपना ख्याल रखना यू है यू है यू है विन सेलेक्टिट फो दी आड कॉंट्राक घर पे भिजवा दूगा गुड मॉर्निंग बीवी सद्दा मेरी बीवी चलो या कर दे कलत कलत गर में हो तुम तुम जाओ ना यार तुम्हारी इस खर में लोक किसी को कोई भज़रत नहीं तुम ना उसके पार जाओ पसंद दाना तुम्हे उसका घर पसंद दाना तुम्हे मेरे घर क्यो लाई तु बेहन से बिलवाया हुसे तु ती क्यो ड्रामा क्यो पेश शरम पेश शरम मेरी बीगी ये क्या तमाशा लगा रखा है आपने इतनी रात को गर में सब सो रहे हुट जाएंगे महान देवी के चनम बढ़ने मेरे को अभे एक तरह वो है एक तरह मैं हूँ देवी को तोनों की चिंता है खुद बूलेगा ठीट ये साफ एक ट्रामा है किया भए ये नथ तुमसे शादी करना ही नी चाहता हूँ और नो में तुरा अपना घरा हूँ घरा विष्टा तोड़नी गया था जोड़ा या अरे दोस्ती कर बैठा तुमसे तुम तुम और तुम इस शादी के बाद इस्ता ही तोड़ दिया मेरी दोस्ती को लाजबार दी तुमने तोखे बाद हो तुम मेरी बीरी अरे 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 तुम्हारी कमी थी तुम्हारी कमी थी तूसरों को दुख पहुचाकर उनकी जिदगी बर्बाद करके खुद यह जिद मगर मचके आंसू मेरी भी ताली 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 यहाँ ताली ताली बहुत अबहुत अब बहुत तकलीफ नहीं दूँगी में आपको बहुत जल्दी इस घर से चली जाओगी अब तुझे अपनी सिहत का और जादा द्यान लखना है पाका अरे शुदा बिटा कैसी हो ताली बिल्कुल दीपाकी अपना बहुत द्यान लखो अच्छा मुमारको आपको भी बहुत बहुत बढ़ाई लेकिन हम आपसे बहुत माराज है आपकी बेटी का घर है किन आपचारिकतां में फस गया जो इतना सारे सामान ले आए अरे वो तो यश्वी जी नही है वरना जिस आपचारिकता की आप बात कर रहे है इतनी बड़े खुश्वी नहीं तो हमारी आप उस सब हो जाता है भेंट बाजे वाला वह अकेले मुझे जो समझ में आया वो ले आया मैं हम भी यश्वी जी का ही इंतजार कर रहे है पिस वो आजाए उसके बाद कीर्ती की गोदभराई की जिम्मेदारी हमारी वैसे हम इंतजार कर रहे है कि हमारी दीदू कब खुशखबरी सुनाएंगी पताओ ना दीदू हमने क्या कुछ गलत पूछ दिया क्या सब ऐसे क्यों चुप हो गया अरे पर हमने तो बिलकुन सही सवाल पूछा है जलता हूं भाई सब आफिस में कुछ जरूरी मीटिंग्स है नमस्ते कीर्ती तू इतनी भड़ी हो गई है महापन्ने वाली है फिर भी कब कहां क्या बोलना है किसके सामने बोलना है यह तो सोच लिया करना अरे हम दोजी भूजा कि आपको खुश खबरी सुना रही है इसमें वलत क्या है भाबी वैसे इस लड़की के मूझ से निकले हुए हर बात हमें कलाती लगती है लेकिन आज आपकी खोनार सरवगुन संबन बहू के आगे नहना भाबी की तुष्ट बहु बाजी मार गए हम तो बस बता रहे पहली खुश कबरी इनके नाम पर हुई है श्रदा बेटा देखो विज्ञान नेना काफी तरक्की कर ली है तो कोई भी कमी अगर है तो उसका इलाज है तो एक बार अभै के पापा की तबे ठीक हो जाती है तो फिर हम तुमको डॉक्ट के पास जरूर ले जाएंगे ठीक है मेटा ऐसा है ना कि हमारे कान भी ना दादी सुने के लिए तरस्क है है वैसे तो हर मामले में तुम बहुत ही होश यार हो लेकिन पता नहीं कैसे इस मामले में कीरती ने बाजी मार ली लेकिन कोई बात नहीं है तुम थोड़े पीछे रह गई हो लेकिन जल दीना हमें कुछ खबरी दे ही देना भावी भी कमाल है हमारी आपको पता है मम्मी हमारी भावी को ना दूसरों के साथ साथ अपनी कम्यावी अच्छे से पता है लेकिन उससे भी कमाल की बात यह है कि भावी पन ऐसे कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है क्यों? सही कहाना भावी आरती यह क्या तरीका अपने भावी से बात करने का? मम्मी, मैं तो बस यह कह रही थी कि जैसे आपका मन करता है कि आपको कोई दादी-दादी क्या कर बुलाए तो वैसे मेरा भी तो मन करता है कोई हो जो मुझे बुआ-बुआ क्या कर बुलाए और वैसे भी, अब कब तक इंतिसार करूँ मैं? अच्छा, तो तुमारी कौन सी ट्रेंट चूट रही है? और वैसे भी, शादी तो अभी हुई है ना? कमाल है ममी! जो चीज़ आप खुद करते हो, वह आप मुझे करने से कैसे मना कर सकते हो? इसलिए क्योंकि हम तुमारी माँ हैं, तुम हमारी माँ नहीं हो! शदा बेटा, तुमना यहां का काम सब खतम करो, और तुम पहले हमारे साथ चलो, आओ! आ रहे है! जी? कृदी दिरपाटीं जाँ मा, बाप, बती, भाई, बहन, सब तो कानपूर में है कीर्थी को चटी किससे बेजी होगी? देखे क्या? देखे देखे अब बहाजी, हमारा है? और वैसे भी, किसी और का लिफाफा ऐसे नहीं कोलते, अच्छी बात नहीं होती है! क्या बोल रही हो तुम, किसी और का? कीर्थी, तुम खुद को बराया क्यों कर रही हो? देखो, परिवार में तेरा मेरा कुछ नहीं होता, सब कुछ सांजा होता है और जिस हिसाब से तुम हडबढा रही हो, हमें देखना पड़ेगा किस के चिट्टी है बताओ, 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 नहीं, नहीं, वह जी, हम हडबढा रही है? नहीं तो, वो नप, मा का, मा की चिट्टी है, हम थोड़ा ना, भावुक हो गए, हाँ? एमोशनल, एमोशनल हो गए तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी जुबान कुछ जादा ही चलने लगी? यह क्या तरीका अपने भावी से बात करने का हाँ? मतलब जो भी मुह में आए, बग दो अरे, हम थे ना वहाँ, बोल रहे थे पर ममी मैं तो बस उन्हें और बात करने का भी एक तरीका होता है माना कि हम ताने मारते हैं लेकिन हम प्यार से पुछकारते भी हैं समझी कुछ? समझ के गलती होगी मुझसे कि मैं आपकी चक्र में आपकी बातों में आगे आगे से गलती बिल्कुल नहीं होगी हम कहा जा रही है? मुझे आपसो भी बात नहीं करने इसे क्या हुआ? अधे, तू उसे छोड़, तू यहां के बैठ हमें तू उसे बहुत जरूरी बात करनी है हाँ बताईए ममी देखो बेटा हमें ना बातों को गोल-गोल को माना नहीं आता है तो हम सीधे-सीधे कह रहे है हमें जल्द से जल्द पोता चाहिए क्या? इस गर में सब के तर पागल हो गए है क्या? सबने अपना ही सूर पकड़ के रख़ा है अरे ऐसा कौन सा सूर हमने पकड़ लिया जो तुम्हें समझ नहीं आ रहा है अरे बेटे के शादी के बार पोते की ख्वाइश रखना गुना है क्या? मम्मी यार अरे मम्मी मम्मी हमने बहुत सुन लिया अब हमें सिर्फ दादी दादी सुनना है अरो भी अपने पोते के मुंह से और वैसे भी हम हम ही कहे पीछे रहे हर चीज में आज तो वो नैना भावी ने भी हमें र mosquitoes आपपार अरे हमें जो कहना था ना हमने कह द्धा बास हमें कुछ नहीं सुनना है कभी-कभी आप क्या बोलती है न मुझे कुछ समझ में नहीं आता अम्मी आप जानती है कितनी परिशानियों का बोज है मेरे कंदे पे बगवान के लिए इन्हे और मत बढ़ाईये अपने पैसे अपने पास रखो अपने घरवालों की जुरूरते पूरा करने के लिए मैं अभी जिन्दा हूँ पता नहीं किसके पैसे कहां से क्या क्या करके ले आओगी लगता है अभय और शद्धा के बीच में मामला करपड है हमें पता लगाना होगा हाँ कॉंट्राक्ट भी आ गया नियम और शर्तें कारे के दौरान या कारे पूरा होने से पहले अगर मॉडल गर्वती होती है तो ततकालीन रूप से समझोता रद कर दिया जाएगा कॉंट्राक कैंसल भी हो सकता है स्वीटू यह देखो मुझे तो वदा ही नी था कि आजकल बच्चों के लिए क्या-क्या आगे जो मुझे दिखाना है न उसके लिए तुम्हे बैठना बड़ेगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कि मेरी वज़े से तुम्हे यह हमारे बेभी को कोई भी तक्लीफ माचे बैठो यह देखो तीन महिने के बच्चों के लिए इतने सारे क्लोने आ गए यह देखो हमारे टाइम में तो वह जुन-जुना पकड़ादे से याद है यह देखो तो बहुत कुछ लेकिया और यह देखो अगर लड़की हुई तो उसके लिए एक क्यूट सी फ्रॉप छी है न और अगर लड़का हुआ तो यह छोटे से बच्चे के लिए छोटे छोटे कप्रे और यह देखो स्वीटू यह क्या है तुम्हें पता है मैं तुमसे शादी करना ही नहीं चाहता हूँ तुमने कहा था तुम्हारी बहन को मौटलिंग करने इसलिए मैं कीरती से मिलने यहाया हूँ मकर यह तो हमें जल्द से जल्द पोता चाहे क्या है सब अहे अपका हाथ जल क्या दिखाए अपना यह नाटक बंद करो भूल क्यू जाती हो मैंने तुम्हारा असली चहरा देखा है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मम्मी पर दबाब बनाने की बच्चे के लिए अरे यह आप क्या बाते कर रहे है मैंने मम्मी जी से ऐसा कुछ भी देखा है मेरा विश्वास कीजे विश्वास करूँ तुम्हारा विश्वास करूँ मैं मेरे विश्वास के तुम चिंता छोड़ दो तुम यह सोचो, जिसदिन मम्मी को तुम्हारे उस लबर के बारे उपर तुम्हारे उस खास दोस्त के बारे में पता चलेगा तो वो तुम्हारा विश्वास करेंगी शात उनसे नफरत क्या तमाशा है यह? आपको पते हैं, अपनी कारिफ करवाने के लिए उने पापा को दो लाख रुपे का चेक दिया करसम खा के रखी है तुमने मेरा जीवन हराम करने की जिस चीज के लिए मना करता हो वही करती हो शांती से बात नहीं होती का तुमसे कैसे होगी बापा? आपकी ये लाडली वह उस खर की शांती उडाने लगी है मेरे जीवन की, मेरे दिवाग की कहा हो तो मैंने? मैं अपने परिवार का ख्याल अतने के लिए अभी जिन्दा हूँ हुमारी बीख नहीं चाहिए झाहिए झाहिए